ये संदीप जी हैं। एक साल पहले ही Dholera में IT and knowledge park में साढ़े चार एकड़ ज़मीन ली थी और तब पाँच करोड़ पच्चीस लाख एक बहुत बड़ी रकम लग रही थी। एक तरफ़ 250 मीटर के expressway पर बड़ा माथा और दूसरी तरफ़ 55 मीटर की चौड़ी सड़क। काफ़ी शंकाएँ दिमाग में आ रही थी, लेकिन दोनों तरफ़ चौड़ी सड़क, गवर्नमेंट अप्रूव्ड, एनए के साथ फ्री होल्ड प्लॉट को खरीदने से खुद को रोक ना सके। छह महीने के बाद ही इस land के 50 से 60 प्रतिशत से ज़्यादा के ऑफ़र आने शुरू हो गए। तब संदीप ने अपने छोटे भाई छोटू लाल को भी Dholera के बारे में बताया। छोटू लाल को Dholera का 22 किलोमीटर का activation area, Tata solar park, expressway और इंटरनेशनल एयरपोर्ट का काम काफ़ी इंप्रेसिव लगा और उन्हें एक ऑर्डिनरी city नहीं लगी। एबीसीडी बिल्डिंग और आर्टिफिशियल रिवर दोनों एक smart city इन मेकिंग का एश्योरेंस दे रहे थे और छोटू लाल ने Dholera में investment करने का मन बना लिया। investment से आने वाली रिटर्न के बजाय अपने बिज़नेस, फल, सब्जियों और ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स की एक्सपेंशन और एक्सपोर्ट्स के प्लान बनाने लगे। 3500 किलोमीटर लंबी अड़तीस industrial सिटीज़ को कनेक्ट करने वाली ईस्टर्न एंड वेस्टर्न कॉरिडोर्स एक आश्चर्यजनक उपलब्धि लगी और छोटू लाल को Dholera सिर्फ़ एक city के बजाय एक पैसे छापने वाली बड़ी मशीन नज़र आ रही थी। छोटू लाल का बजट सिर्फ़ सत्तर से अस्सी लाख का था, इसीलिए उन्होंने industrial multipurpose land लेने की सोची, पर वो रेस्टोरेंट, शोरूम, बैंक आदि बना सके और इसी वजह से तीन हज़ार गज की multipurpose industrial land जो कि पचपन मीटर की रोड पर और आंबली में थी, उसे खरीद लिया। आंबली ठीक एयरपोर्ट और फ्रेट corridor स्टेशन के बीच में पड़ता है और ये लोकेशन छोटू लाल जी को अपने बिज़नेस के लिए भी काफ़ी स्ट्रेटेजिक लगी। धीरे धीरे Dholera का काम रफ्तार पकड़ने लगा और Dholera एक smart city के रूप में निखरने लगा। फैक्ट्रीज का प्रोडक्शन शुरू हो गया। जगह जगह पर इंस्टीट्यूट्स, हॉस्पिटल्स, कॉलोनीज, ऑफिसेज बनने लगे। साल 2030 छोटू लाल ने जो land ली थी वो एक चार मंजिली कमर्शियल बिल्डिंग बन चुकी है, जिस पे बैंक और एक कार शोरूम चल रहा है, जिससे काफ़ी अच्छा भाड़ा आ रहा है। और बाकी बिल्डिंग को छोटू लाल अपने बिज़नेस के कोल्ड स्टोरेज, पैकेजिंग के लिए यूज़ करते हैं। सारे मिडिल ईस्ट, सेंट्रल एशिया में छोटू लाल जी न सिर्फ़ फल और वेजिटेबल्स बल्कि दालें और दूसरी perishable and non perishable eatables का एक्सपोर्ट करते हैं। अगर बात करें बड़े भाई साहब संदीप जी की, तो वो भी काफ़ी धनवान हो चुके हैं और उन्होंने अपने सपने में भी ये नहीं सोचा होगा कि वो एक दिन पाँच सितारा होटल के मालिक बन जाएँगे। साढ़े चार एकड़ की land आज 28 मंजिल की बिल्डिंग बन चुकी है, जिस पर 15 मंजिल का फाइव स्टार होटल और बक्की के तेरह मंजिलों पर सर्विस डिपार्टमेंट रन कर रहे हैं। आज दोनों भाई मोदी साहब की पूजा करते हैं। अगर Dholera के रिगार्डिंग कोई क्वेरी हो तो कमेंट्स में या कॉल करके ज़रूर बताएँ। Dial on nine eight double zero triple zero two three six. Thank you and signing off.